एक सभी मैं ऑलब यहां दोस्तों सोभजब ए आपकाla मेरे चैनल में ट्रैवेल विद अमना आज मैं हूं अभी रिद्वार में दोस्तों अभी मैं आपको लेकर चलूंगा यहां से हरकी पोड़ी हरीदवार स्टेशन रेलवे स्टेशन से हम हरकी पोड़ी कैसे जाएंगे चलिए दोस्तों निकलते हैं बाहर स्टेशन के और मैं आपको बताता हूँ आप यहां से अगर फैमिली के साथ हो आप यहां से आटो भी ले सकते हो अगर आप यहां से पैदल जा सक अगर आपके साथ कुछ लोग हैं जो पैदल नहीं चल सकते तो फिर आप जो है यहां से आटो लेंगे आटो एक बंदेगा 30 रुपे लेते हैं और वह भी बहुत पीछे जो है आपको खड़ा कर देंगे यहां पर सारी रात अगर आप रात को भी आए हैं सारी रात यहां पर दुकाने जो है खाना पीना हर चीज आपको मिलती रहती हैं बिल्कुल सीधा आप जाएंगे कहीं आपको मुन्ना नहीं है बिल्कुल सीधा जाकर और राइट बुड़ेंगे तो वहीं पर जो है हरकी पोड़ी वहां पर आपको दर्शन करने सारे मंदिर वहीं पर हैं मुन्हें आपको शचाएंगे दर्शन भी करांगा अभी यहां पर बहुत जादा ब्रही हो चुकी है रात का समय है यह राज का टाइम अभी आठ साड़े आट बजहें आठ बजहें और यहां पर आप अभी तो बहुत जज़ादा बीड हैं चार धाम यात्त्रा भी होती है और 25 मईग को जो है वो शुरू हो चुकी है हैंकुन सहीब की यात्रा भी यहां से इसलिए यहां पर इतना जो है बीड हो चुकिए दोस्टों चलिए आपको मैं दिखाता हूं बहुत सारे लोग जो है बहुत दूर दूर से यहां पर जो आते हैं यह देखिए मचलियों का दाना माता जी बेच रही है और यह देखिए गंगा जी के दर्शन कीजिए हर हर गंगे बोलिए हर हर महादेव बोलिए और दोस्तों एक बात बोलता हूं अगर आपको वीडियो अच्छ कराने लेके जाओंगा यह देखिए रात का समय बहुत जादा लोग है यहां पर बहुत जादा भीड़ है और अभी भी जो है सनान सभी लोग जो है कर रहे हैं अगर आपको दर लगता है कि आप मतलब आगे बच्चे हैं आपके पास तो यह चोटी चोटी बोड़ियों बन लेकिन जलस्तर इतना तेज है गंगा जी का कि आपको जो है ऐसे कोई मस्ती बगरा नहीं करनी चाहिए यहां पर और बहुत ही अच्छा बहुत ही बहुत ही मेरा अपना मैं अपनी बात करूँ तो मुझे तो बहुत ही अच्छा एक्सपिरियंस रहा यहां पर बीड थी बस अगर आपको यहां पर अभी होटल भी चाहिए तो मैंने एक वीडियो बनाके रखी है सभी होटलों की आप कैसे यहां पर रह सकते हो अगर आपको यहां पर रूम नहीं मिलता तो आप स्टेशन पर भी रुख सकते हो वो भी वीडियो है आप जाकर मेरे चैनल पर देख सकत और यहां पर बहुत सारे चोटे-चोटे मंदिर बने हुए हैं आपको वहां पर दर्शन कराएंगे दोस्तो एक और बात मैं आपको बता दू कुछ लोग यहां पर पंडे जी यहां पर दान कीजिए बहुत बढ़िया है अगर नहीं आप के पास कोई समर्ता है कुछ नहीं करना चाते तो उसमें भी कोई सकांच, आप बचके रहिएगा, तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं, ये सामने की तरफ देखर हैं, ये लक्षमी जी का नरायन जी का देखर हैं, मैं आपको नीचे जाक कि पहले जो है आगे-थोड़ा चलते हैं ़िमते हैं फिर मैं आपको गूंते मतलब दर्शन करते हैं तो फिर हम आकर मन्दिर के दर्शन भी जरूर आपको करायेंगे मैं दोस्तों आपको बार बार बता रहा हूँ अभी हम हरीदवार स्टेशन से जब आए हैं यहां पर तो मैं आपको बता दूँ वहां से आपको 30 रुपए आटो के लगेंगे अगर आप पैदल आते हो तो पैदल बहुत बढ़िया रहेगा क्योंकि अगर आप चल सकते हो तो अगर नहीं आ सकते तो 30 रुपए एक आटो वाला लेता है तो आप सीधा आ सकते हो अधर आसे सकते हो पनायता है तो 13 रुपए भीड़िया रुह भाला